नमस्कार मित्रों, Nav Bharti Study Circle में आप सभी का स्वागत है। आज मैं matrix का दूसरा पार्ट लेके आप लोगों के सामने उपस्थित हूँ। matrix के पहले पार्ट के अंतर्गत हम लोगों ने matrix की सामान्य जानकारी प्राप्त की थी। आज इस पाठ के अंतर्गत हम लोग matrix की कुछ संक्रियाएं, कुछ ऑपरेशंस, जैसे उनका जोड़ना मैट्रिक्सेस को, matrix को दो आव्यूहों को घटाना, उन्हें गुणा करना इत्यादि कुछ संक्रियाएं हम समझेंगे और उनके गुणधर्मों को जानेंगे। इसके पश्चात हम लोग कुछ उनसे संबंधित एग्जाम्पल्स भी सॉल्व करेंगे, कुछ प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे और अंत में पाठ के आपको अभ्यास करने के लिए कुछ प्रश्न मैं देने वाला हूँ। तो इस पाठ को देखिए और बहुत आसान है matrix, जोड़ बहुत आसान है, बाकी आसान है, सभी कुछ आसान है, आप फटाफट सीख जाएंगे। बस इसको, इस लेसन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम संख्या लेते हैं योग matrix की, क्योंकि आपको सामान्य जानकारी है तो अब योग के अंदर दो आव्यूह हैं ए और बी, और योग के लिए वो अनुकूलनीय है यदि वे एक ही क्रम के हों तो। देखिए ध्यान से इस बात को ध्यान रखिएगा, यदि वे एक ही क्रम के हैं तो अनुकूलनीय, तब योग कर सकते हो, अन्यथा उसका योग नहीं होगा। एक ही क्रम के होने चाहिए, ठीक है, पहली कंडीशन। फिर बाद में योग करना बहुत आसान है उसका। हम दो लेते हैं, एक क्रम के नहीं है तो योग नहीं होंगे, हम उदाहरण से समझ भी जाएंगे। एक आव्यूह लिया आपने, एक है आव्यूह ए, इसके मान लीजिए सदस्य हैं दो, तीन, माइनस चार, पाँच, दो, एक, जीरो, पाँच, तीन, ठीक है। और एक है बी आव्यूह, वो है एक, दो, चार, पाँच, दो, जीरो, माइनस तीन, दो, माइनस एक, ठीक है। अब ये दो आव्यूह हैं, एक और आव्यूह हम ले लेते हैं सी, इसके अंदर हम देखते हैं कि इसका क्रम अलग लेते हैं, जीरो माइनस चार पाँच। इसका क्रम था, पहले वाले का क्रम था तीन गुणा तीन, तीन तो रो हैं, एक दो तीन, और तीन ही इसके स्तंभ है। इस दूसरे वाले आव्यूह का क्रम भी तीन गुणा तीन है, क्योंकि तीन ही इसमें पंक्तियां हैं और तीन ही इसमें स्तंभ है। लेकिन सी तीसरे वाले matrix को हम देखते हैं, इसका जो क्रम है वो क्रम अलग है, इसमें तीन तो श्रेणी है लेकिन इसके स्तंभ दो हैं।
तो अब जोड़ेंगे तो ए में बी जुड़ सकता है, लेकिन ए में सी और बी में सी नहीं जुड़ सकता। हम जोड़ते हैं ए बी। जोड़ने के लिए आपको एक, एक नियम आपको ध्यान रखना है। इसका जो प्रथम वाला है, इसके जो पहली श्रेणी का पहले स्तंभ का जो सदस्य है, इस दूसरे वाले अवयव के भी पहली श्रेणी के पहले स्तंभ के सदस्य के साथ जुड़ेगा, दो प्लस एक। ऐसे अब ये तीन है, ये तीन, इसको जोड़ना है इस दो के साथ, तो बस तीन प्लस दो, आगे माइनस चार प्लस चार, फिर पाँच प्लस पाँच, दो प्लस दो, एक प्लस जीरो। यहाँ जीरो है, ये देखिए जीरो है, और यहाँ है माइनस तीन, तो माइनस तीन। यहाँ पाँच है, इधर प्लस दो है, प्लस दो, यहाँ तीन है और माइनस एक। इस प्रकार से हम इन्हें जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद में जो उत्तर आएगा आपका वो ए प्लस बी होगा। यहाँ तीन, पाँच, शून्य, दस, चार, एक, माइनस तीन, सात और दो, ये आपका ए प्लस बी होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम matrix का इस प्रकार से हम matrix का योग करते हैं। अब हम आगे आते हैं, matrix का व्यकलन देखते हैं। व्यकलन ये भी उसकी तरह बहुत उसी तरह से है। इसमें भी एक कंडीशन है कि वे एक ही क्रम में होने चाहिए। एक क्रम के नहीं होंगे तो वो जुड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि उसमें दो स्तंभ अलग होंगे, वो अलग होंगे तो जुड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि सारे के सारे सदस्य सारे सदस्य जुड़ते हैं। सभी श्रेणी के और सभी स्तंभों के सारे प्रत्येक सदस्य दूसरे वाले अवयव के प्रत्येक सदस्य के साथ में जुड़ता है, तो वो एक ही क्रम में होने आवश्यक है। ये बात तो आप समझ ही गए होंगे। यहाँ भी हम देख लेते हैं, बिल्कुल वैसा ही है। इसको बताने की विशेष जरूरत आवश्यकता थी नहीं, लेकिन फिर भी हम एक उदाहरण ले लेते हैं। जीरो प्लस एक, मान लीजिए एक अवयव ऐसा है और एक अवयव है आपका ये माइनस एक प्लस दो माइनस दो प्लस शून्य प्लस एक ले लेते हैं। ठीक है, अब इसमें ए में से बी को घटाना है, तो पहले में से पहला घटा दो, सिंपल। दो में से घटाना है माइनस एक, माइनस दो में से घटाना है प्लस दो, जीरो में से घटाना है माइनस दो, और यहाँ एक में से घटाना है प्लस एक। चाहे तो प्लस एक को बाहर रखें, चाहे इस प्रकार से लिखते हैं। तो आपका हो गया दो और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो दो प्लस एक तीन, ये माइनस के चार, ये प्लस के दो और ये भी माइनस हो जाएगा एक तो शून्य, ये आपका उत्तर है। इस प्रकार से घटाना है, मतलब बहुत आसान है कि पहले वाले में पहले वाला घटाना है, इस सेकंड में सेकंड को घटाना है और दूसरी आपके श्रेणी के प्रथम स्तंभ के सदस्य को दूसरी श्रेणी के प्रथम सदस्य में घटाना है, इस प्रकार से। ठीक है, तो ये भी आसान है, आप इसे भी कर पाएंगे अच्छी प्रकार से। चलिए आगे चलिए हम गुणन संक्रिया को समझते हैं। गुणन संक्रिया के अंदर देखिए कि ए और बी, बी दो अवयव हैं, उनके बीच में गुणन क्यों कब होगा? जब देखिए हमने देखा जोड़ के अंदर और बाकी के अंदर, दोनों के अंदर हमने देखा कि अवयव ए और बी दोनों में क्रम समान होना चाहिए, परंतु इसमें क्रम समान की आवश्यकता नहीं है। क्रम समान है तो अच्छी बात है, क्रम समान होगा तब भी गुणन होगा, लेकिन केवल इतना होने से भी काम चलेगा। ए के स्तंभों की संख्या बी के पंक्तियों की संख्या के बराबर हो यदि, तो उनमें गुणन संक्रिया हो सकती है। मान लीजिए जैसे ए है, ए अवयव का क्रम है ए गुणा बी और बी अवयव है, बी अवयव का क्रम है बी गुणा सी, तो इनके अंदर आपस में ये इसका इसका तो स्तंभ और इसके पंक्तियों की संख्या यदि बराबर है तो इनमें गुणन हो सकता है। ठीक है, तो अवयव ए के स्तंभ और अवयव बी की पंक्तियों की संख्या बराबर हो, और ए बी जो अवयव होगा, ए बी का क्रम क्या होगा? ए बी का क्रम होगा बी से बी, बी दोनों का समान है ना, तो एक बार छोड़ दीजिए, बाकी को लिख लीजिए। इसकी तो पंक्तियों की संख्या और इस इसके स्तंभों की संख्या के बराबर होगा, ये ए बी का क्रम होगा। हम एक उदाहरण लेते हैं और उदाहरण लेने के पश्चात हम इसको देखते हैं। मान लीजिए ए है अवयव, हम इसमें दो तीन चार माइनस एक दो माइनस तीन शून्य प्लस दो माइनस एक, इस प्रकार से है। एक बी अवयव ले लेते हैं हम, इसमें देखिए इसके अंदर तीन स्तंभ है और तीन ही इसका है तीन गुणा तीन। अब हम जब अवयव ले रहे हैं दूसरा, उसके अंदर पंक्तियां तीन होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए पंक्तियां, मतलब दो तीन माइनस एक, स्तंभ चाहे दो हो, पांच जीरो दो।
तो इसके, इसका है गया आपका तीन गुणा दो। तो ये तीन और ये तीन समान है, इसलिए इसमें गुणन हो सकते हैं। गुणन करना कैसे? गुणन करने के लिए आपको ध्यान देना है कि अब चूंकि इसके अंदर जो स्तंभ है उसकी संख्या तीन है और पंक्तियों की संख्या तीन है, तो आपको इसके तो स्तंभ लेने हैं और इसकी पंक्ति लेनी है, इन्हें आपस में गुणा करना और जोड़ना है। तो प्रथम स्तंभ ए बी ले रहे हैं हम, ए बी करने जा रहे हैं। इसकी प्रथम पंक्ति, इसका प्रथम स्तंभ, दोनों को गुणा करके जोड़ दो। तो दो को दो से गुणा किया प्लस तीन को तीन से गुणा किया प्लस चार को गुणा किया माइनस एक से, ये हो गया पहले स्थान पे आ गया। अब आते हैं हम दूसरे में। इसकी दूस इसकी जो पहली, क्योंकि पंक्ति तो पहली चल रही है ना, पहली पंक्ति ले रहे हैं तो इसकी पहली पंक्ति लेंगे और इसका दूसरा स्तंभ लेंगे। तो दो को गुणा किया पांच से प्लस तीन को गुणा किया जीरो से प्लस चार को गुणा किया दो से। अब आते हैं हम दूसरी पंक्ति के बारे में। दूसरी पंक्ति है तो हमें एक ही दूसरी पंक्ति लेनी है, माइनस एक, माइनस एक को गुणा करेंगे, उसका पहला स्तंभ लेना है क्योंकि पहले स्तंभ को ले रहे हैं ना हम, दो प्लस दो को गुणा किया तीन से प्लस माइनस तीन गुणा माइनस एक। अब वही दूसरी पंक्ति है, दूसरी पंक्ति एक ही, और दूसरा स्तंभ ले रहे हैं तो दूसरा स्तंभ बी का, तो माइनस एक गुणा पांच प्लस दो गुणा शून्य प्लस माइनस तीन गुणा दो। ठीक है, अब हम तीसरी पंक्ति ले रहे हैं तो हमें एक ही तीसरी पंक्ति लेनी है, तो जी शून्य और पहला स्तंभ ले रहे हैं, ये देखिए पहला स्तंभ है ये वाला, ये स्तंभ तो पहला है और पंक्ति तीसरी है, तो तीसरी पंक्ति ले रहे हैं एक ही और बी का पहला स्तंभ ले रहे हैं, तो शून्य गुणा दो प्लस दो गुणा तीन प्लस माइनस एक गुणा माइनस एक। अब पंक्ति तो तीसरी ही है, स्तंभ दूसरा है, तो एक ही पंक्ति तीसरी लेनी है और बी का स्तंभ दूसरा लेना है। शून्य गुणा पांच प्लस प्लस दो गुणा शून्य प्लस माइनस एक गुणा दो। अब इन्हें हम गुणा कर लेते हैं, दो दूनी चार प्लस तीन तीन नौ माइनस चार एकम चार, माइनस लिया आएगा क्योंकि माइनस और प्लस माइनस हो जाते हैं। पांच दूनी दस प्लस शून्य प्लस चार दूनी आठ, माइनस दो प्लस छः, माइनस माइनस प्लस प्लस और प्लस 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 रहेंगे, तीन एकम तीन, माइनस पाँच एकम पाँच प्लस शून्य प्लस माइनस तीन और दो है इसलिए माइनस तीन दूनी छः, माइनस छः। अब आते हैं हम यहाँ पे तीसरे में, शून्य प्लस दो तीन छः, प्लस वन हो जाएगा तो प्लस वन रहेगा, शून्य यहाँ भी शून्य हो जाएगा और दो एकम दो माइनस के दो आपके हो गया, चार से चार कट गए, प्लस नौ, इधर दस और आठ अठारह, ये आपका आव्यूह बन जाएगा। इधर नौ, नौ में से दो गए तो प्लस के सात, इधर माइनस के ग्यारह, इधर छः और एक सात, इधर माइनस के दो। अब देखिए इसका क्रम क्या हुआ, इसका क्रम हुआ तीन तो इसमें पंक्ति है और दो स्तंभ है, तीन गुना दो। हमने देखा था तीन गुणा तीन था, तीन गुणा दो था, तीन तीन जो समान है इसकी तो स्तंभ और इसकी पंक्ति छोड़ देंगे, पहले वाले की पंक्ति ये रही और दूसरे वाले का स्तंभ दो ये रहा। ठीक है, तो ये इसका क्रम होगा ए बी का, ये आपका आंसर होगा। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। अदिश गुणन, अदिश गुणन मतलब कोई अदिश अवयव नहीं है और कोई राशि है, उससे पूरे उसको अवयव को गुणा करना है तो कैसे करेंगे, हम उदाहरण लेते हैं। एक ए ले लेते हैं, दो तीन शून्य पाँच माइनस एक शून्य, ये एक आपका सदिश है। इस सदिश को पाँच से मल्टीप्लाई करना है, पाँच से गुणा करना है सदिश को, पाँच ए, तो पाँच बाहर रहेगा, सदिश अंदर, दो शून्य माइनस एक तीन पाँच शून्य। कैसे गुणा करेंगे, सभी सदस्यों को पाँच से गुणा कर दो। ठीक है, तो पाँच से आपको सदिश पाँच से गुणा करना दो को, पाँच से गुणा करना शून्य को, पाँच से गुणा करना माइनस एक को, पाँच से गुणा करना तीन को, पाँच से गुणा करना पाँच को, पाँच से गुणा करना शून्य को, सभी को गुणा करना है। तो आपका हो जाएगा पाँच दूनी दस, शून्य माइनस पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पच्चीस शून्य। इस प्रकार से आपका ये अदिश गुणन हो जाएगा। चलिए आगे हम इनके गुणधर्म देखते हैं। गुणधर्म को समझने की आवश्यकता उतनी है नहीं, खाली हम समझ लेते हैं, देख लेते हैं। क्रम विनियमितता, ए और बी योग, ए बी है तो बी ए जोड़ेंगे, जोड़ में क्योंकि सदस्य को जोड़ रहे हैं आप, तो ये इनका क्रम भी बदलने पर भी समान रहेगा। ठीक है, ये साहचर्य के नियम भी पालन करते हैं। शून्य, शून्य अवयव हम जानते हैं, शून्य अवयव का क्रम दिया हुआ हो एम गुणा एन में, तो शून्य सभी में सदस्य उसके शून्य होते हैं, वो शून्य अवयव होते हैं। तो उस शून्य अवयव जोड़ेंगे घटाएंगे तो वही संख्या रहने वाली है, इसलिए ये भी क्रम नियम लागू होता है।
यदि योज्य प्रतिलोम माइनस एक, इसका ए का योज्य प्रतिलोम होगा, माइनस ए को ए में जोड़ेंगे तो शून्य आएगा। ये भी आसान बात है, समझ में आ गई होगी। ए बी और सी एक ही क्रम के तीन आव्यूह हो तो एक ही क्रम के, ध्यान देना एक ही क्रम लिखा है इसने, तो ए प्लस बी और ए प्लस सी बराबर कब होंगे, जबकि बी और सी बराबर होंगे। मतलब ए से ए आप निरसन कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, काट सकते हैं, ठीक है। ए से ए को आप काट सकते हैं, ये निरसन का नियम है, इसमें लागू होता है। गुणन गुणधर्म भी ऐसे ही है। इसमें सामान्यतया सामान्यतया आव्यूह गुणन के लिए क्रम विनिमय गुणन का पालन नहीं करते। कर भी कैसे सकते हैं, ए यदि एन गुणा बी है और बी यदि बी गुणा सी है, ठीक है, ये बराबर है, गुणन होगा, ए बी का भी क्रम क्या होगा, एन गुणा सी। यदि हम बी ए करना चाहें तो बी का पहले लिखते हैं और ए का बाद में लिखते हैं, ये तो समान नहीं है ना, समान नहीं है, समान नहीं है तो आपका बी ए का अस्तित्व ही नहीं होगा, तो क्रम विनिमय का नियम लागू होना तो बहुत दूर की बात है। हाँ, साहचर्य का नियम लागू होता है, क्योंकि यदि ए और बी से गुणा होता था हो जाता है तो सी से भी गुणा हो जाएगा, क्योंकि उनका क्रम इस प्रकार से है तो, और बी से गुणा होगा तो ए बी का क्रम भी उस प्रकार का हो जाएगा। जैसे ए बी है, ए के मान लीजिए ये है क्रम ए का, बी का क्रम मान लीजिए है ये, और सी का क्रम मान लीजिए है डी, तो ए बी गुणा हो जाएगा। ए बी का क्रम क्या आएगा, ए बी का क्रम आएगा ए गुणा सी, और सी के सी का क्रम ये है ही, तो ए बी को सी से गुणा करेंगे, ए बी सी, तो ए गुणा सी और उसका है सी गुणा डी, सी का, तो ये समान है तो ये हो सकता है। इधर बी सी लेंगे तो बी का तो है अपना बी गुणा सी और सी का है सी गुणा डी, तो ये समान है तो ये हो सकता है, तो इसका क्रम आ गया बी गुणा डी। अब ए के साथ लेंगे बी सी को, तो ए का तो क्रम है ए गुणा बी, ए गुणा बी ये रहा, ठीक है, और सी का क्रम है, बी सी का क्रम आया आपका बी गुणा डी, ये दोनों समान है तो इसलिए ए गुणा डी आएगा इसका क्रम, इसका भी ए गुणा डी, ऊपर भी ए गुणा डी आया, तो ये साहचर्य का नियम लागू इसमें होता है, ठीक है। तत्समक, ए तत्समक अवयव है, जैसे उसका योग के लिए था शून्य अवयव, इसके लिए है इकाई अवयव। इकाई अवयव हम जानते हैं ये क्या होता है, यदि क्रम इकाई अवयव में हमेशा ये वर्ग अवयव होता है, शून्य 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 शून्य, ये इस प्रकार का इकाई आव्यव होता है, ठीक है। और ये इकाई आव्यूह इसका तत्समक आव्यूह कहलाता है। बंटनता भी होती है इसमें, एक ब्रैकेट के बाहर हो तो ए को बी से और ए को सी से गुणा करके आपस में जोड़ दें, बी और सी को जोड़ के ए से गुणा कर दें, वही संख्या आएगी जब ए को बी से गुणा करके और ए को सी से गुणा करके आपस में जोड़ दें, तो बंटन नियम लागू होता है इसमें। कुछ दृष्टांतीय उदाहरण देख लेते हैं हम, तो उसके बाद में हम इसको आ, मानते हैं। आपको मान लीजिए एक आव्यूह दिया हुआ है ए इस प्रकार से, बी दिया हुआ है ये इस प्रकार से, और आपको two A minus three B निकालना है। चलिए करते हैं, सबसे पहले करते हैं हम टू ए निकालते हैं। तो दो से गुणा करना पड़ेगा इस आव्यूह को, दो चार माइनस एक तीन दो पाँच, दो से गुणा करेंगे तो क्या आएगा टू ए, टू ए आ गया आपका दो से दो गुणा जाए, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौक आठ, दो दूनी चार, माइनस दो एकम दो और दो पंजो दस, ये आपका टू ए आ गया। बी दे रखा है आपको, आपको थ्री बी निकालना है, थ्री और बी की जगह क्या है दो एक शून्य माइनस एक तीन और चार, तीन से आपको सभी को गुणा करना पड़ेगा। तीन बी क्या आ जाएगा आपका, तीन दूनी छः माइनस तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन को जीरो से गुणा करेंगे जीरो और तीन चौक बारह, ये आ गया आपका तीन बी। अब दो ए में से तीन बी को घटाना है, ठीक है, तो दो ए तो क्या था चार आठ माइनस दो, छः चार दस, इसमें से आपको घटाना है तीन बी, तीन बी क्या है छः तीन शून्य माइनस तीन नौ बारह। हमने व्यकलन के लिए घटाने के लिए एक बात देखी थी कि दोनों ही आव्यूहों का क्रम बराबर होना चाहिए। इसका क्रम देखते हैं क्या है, इसका क्रम है दो तो इसमें है श्रेणी और तीन है इसका स्तंभ, इसमें भी दो श्रेणी है और तीन स्तंभ है, क्रम बराबर है इसलिए ये घटा सकते हैं। चलिए घटाते हैं, चार में से छह घटेगा, आठ में से तीन घटेगा, माइनस दो में से जीरो घटेगा, छह में से तीन घटेगा माइनस तीन, चार में से नौ और दस में से बारह। तो क्या आएगा, ऊपर तो आ गया माइनस दो, यहाँ पर प्लस पाँच, यहाँ माइनस दो, यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना तो प्लस तीन, तो यहाँ प्लस के नौ, यहाँ माइनस के पाँच, माइनस की राशि बढ़ी है, और यहाँ दस में से बारह गए तो माइनस की राशि बढ़ी तो माइनस के दो। इस प्रकार से आपका ये उत्तर आएगा।
ठीक है, इस प्रकार से हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। दूसरा उदाहरण लेते हैं। दूसरे उदाहरण में आपको दिया हुआ है बी आव्यूह तो ये है और सी आव्यूह है, और आव्यूह ए ज्ञात करना है यदि ये कंडीशन दे रखी है। शून्य है, ये जो शून्य आव्यूह है, शून्य आव्यूह को बताया कि दो गुणा तीन का आव्यूह है, अर्थात इन्होंने कहा है कि शून्य जो आव्यूह है वो दो गुणा तीन का है। तो दो तो इसमें है आपके श्रेणी और तीन है इसके स्तंभ, ये ये है आपका शून्य आव्यूह। ठीक है, अब हम इसको करते हैं। आपको दिया हुआ है दो ए माइनस तीन बी प्लस पांच सी इक्वल्स टू शून्य आव्यूह। तो दो ए बराबर क्या हो गया, शून्य आव्यूह माइनस पांच सी प्लस तीन बी। ठीक है, अब हम इनको तीन बी को और माइनस पांच सी और इनको सब लिख लेते हैं। शून्य आव्यूह शून्य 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 माइनस पांच, सी क्या है दो शून्य माइनस दो सात एक छः प्लस तीन, बी क्या है, बी है माइनस दो दो शून्य तीन एक चार। ठीक है, इनको थोड़ा सा और हल कर लेते हैं। तो यहाँ तो आपके शून्य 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 है, माइनस पांच को अंदर ले जाते हैं तो पांच दूनी दस शून्य, पांच दूनी दस, पांच सत्ते पैंतीस, पांच एकम पांच और पांच छक्के तीस, प्लस तीन को अंदर ले जाते हैं, गुणा कर लेते हैं तीन को, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः, तीन को जीरो से गुणा किया जीरो, तीन तीन नौ, तीन एकम तीन और तीन चौक बारह, ये आपकी हो गई। अब इनको हम जोड़ लेते हैं। शून्य माइनस दस, क्योंकि माइनस का चिन्ह नहीं रहा, प्लस माइनस के छह, दूसरे स्थान पर शून्य प्लस माइनस शून्य और प्लस के भी शून्य, शून्य प्लस के छह, तीसरे में शून्य माइनस माइनस दस और प्लस के शून्य, ये देखिए इधर है ना। आप दूसरे में जोड़ते हैं शून्य माइनस के पैंतीस और प्लस के नौ, शून्य माइनस के पांच और प्लस के तीन, शून्य माइनस के तीस और प्लस के बारह।
तो ये आपके क्या हो गया, ये आपके हो गया इधर देखिए माइनस के दस और माइनस के छः, माइनस के सोलह प्लस के छः, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, प्लस के दस, इधर माइनस के पैंतीस है और प्लस के नौ है, तो नौ घटा देंगे पैंतीस में से तो आ जाएंगे आपके छब्बीस, माइनस के बड़ी है राशि है माइनस के छब्बीस, यहाँ माइनस के बड़ी है माइनस के दो, इधर भी माइनस के बड़ी है तो माइनस के तीस में से बारह गए तो आपके अठारह, ये आ गए आपके किसके बराबर है ये, ये आपके है दो ए के बराबर है। ठीक है, हमें तो ए का मान चाहिए, ए का मान चाहिए तो दो को इधर ले आते हैं, एक बटे दो हो जाएगा इधर, और ये माइनस सोलह प्लस के छः प्लस के दस माइनस के छब्बीस माइनस के दो माइनस के अठारह, एक बटे दो से गुणा होंगे सब, तो आपका क्या आ जाएगा, एक बटे दो से गुणा करेंगे माइनस के सोलह को तो माइनस के आठ प्लस के तीन प्लस के पाँच माइनस के छब्बीस माइनस का एक और माइनस के नौ, क्योंकि एक बटे दो से गुणा करेंगे ना सबको, एक बटे दो से गुणा करा आपने माइनस के सोलह को तो आ गया माइनस के आठ, कट गया ये, है ना। वैसे ही सबको, सभी को इस, इसको प्लस के छः को सबको एक बटे दो से गुणा करेंगे तो ये राशि आपकी आ जाएगी। तो यही आपका उत्तर है। ठीक है, एक लेते हैं हम, आपको ए बी, बी ए अथवा दोनों जिनका भी अस्तित्व हो वो ज्ञात करना है। ठीक है, अभी हम देखते हैं ए का क्रम क्या है। ए का क्रम है दो गुणा तीन, बी का क्रम देखते हैं है तीन गुणा तीन, ये समान है ना, तो ए गुणा बी का क्रम क्या होगा, दो गुणा तीन हो जाएगा, दो गुणा तीन, और इसका अस्तित्व है। हम बी ए ले, बी ए लेने के लिए उल्टा करना पड़ेगा, तो बी का अस्तित्व, ये बी का क्रम तो है तीन गुणा तीन और ए का क्रम है दो गुणा तीन, ये समान है क्या? समान नहीं है, तो हम कह सकते हैं का अस्तित्व नहीं है।
तो जिसका अस्तित्व है उसे तो ज्ञात करेंगे हम, उसका क्रम दो गुणा तीन आना चाहिए। तो हम चलिए ए और बी ज्ञात करते हैं, ए बी, ठीक है। ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना है, हमें करना है ए के तो श्रेणी से और बी के स्तंभ को गुणा करना है। तो प्रथम श्रेणी को प्रथम स्तंभ से गुणा करना और जोड़ना है। तो पहला है चार, चार को छह से गुणा किया, उसमें जोड़ा, दो को माइनस एक से गुणा किया और माइनस पांच को एक से गुणा। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरे को गुणा करते हैं, चार को माइनस सात से प्लस दो को दो से प्लस शून्य को शून्य से। फिर आगे बढ़ते हैं और चार को शून्य से गुणा करते हैं, फिर दो को जोड़ते हुए दो को पांच से गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हुए माइनस पांच को प्लस तीन से गुणा करते हैं, गुणा करना है, ठीक है। दूसरा, अब दूसरी पंक्ति ले ली हमने, एक ही एक ही दूसरी वाली पंक्ति को उसके स्तंभों से गुणा करना है। एक जीरो तीन को, तो एक को गुणा किया छह से प्लस शून्य को गुणा किया माइनस एक से प्लस तीन को गुणा किया एक से। अब ऐसे दूसरा स्तंभ ले लेंगे इसका, हम दूसरे स्तंभ में आ गए, दूसरे स्तंभ ले लेंगे। तो दूसरे स्तंभ में क्या है, पंक्ति तो वो की रहेगी पहली, एक को गुणा करना है माइनस सात से प्लस शून्य को गुणा करना है दो से प्लस तीन को गुणा करना है शून्य से। अब आगे लेंगे हम इसी प्रकार से, तो एक को गुणा करना शून्य से प्लस शून्य को गुणा करना पांच से प्लस तीन को गुणा करना तीन से, ठीक है। इनको हम गुणा कर लेते हैं, छह चौक चौबीस माइनस दो एकम दो माइनस पांच एकम पांच, सात चौक अट्ठाईस माइनस के अट्ठाईस प्लस दो दूनी चार प्लस शून्य, शून्य प्लस पांच दूनी दस माइनस पांच तिया पंद्रह, इधर छः एकम छः प्लस शून्य प्लस तीन एकम तीन माइनस सात एकम सात प्लस शून्य प्लस शून्य, शून्य प्लस शून्य प्लस तीन तिया नौ। इन्हें हम लिख लेंगे ए बी। आएगा आपका ये पांच हो गए माइनस के, माइनस के सात, माइनस के सात घटा देंगे इसमें से चौबीस में से, तो आपके आ गया प्लस के सत्रह।
इधर माइनस के चौबीस, माइनस के अट्ठाईस है, प्लस के चार है, यहाँ माइनस के पंद्रह और प्लस के दस, तो माइनस के पाँच, माइनस के पाँच। इधर आपके आ जाएंगे प्लस के नौ, माइनस के सात और प्लस के नौ। ये आपका आंसर है। ध्यान दीजिए इसका क्रम क्या है, इसमें दो तो हैं श्रेणी और स्तंभ है तीन, दो गुणा तीन। देखिए दो गुणा तीन ही आना था ऊपर, देखिए है ना, दो गुणा तीन ही आना था और दो गुणा तीन ही आपका क्रम आया है, तो ये आपका उत्तर है। इस प्रकार से देखा बच्चों हमने इसको प्रश्नावली के तीन उदाहरण किए हैं। अब आप लोगों को क्या करना है, एक उदाहरण और ले लेते हैं हम और उसके पश्चात हम इसका इति करते हैं। इसमें दिया है ए माइनस टू ए लेना है, आई टू आई। आई क्या होता है, इकाई। इकाई का आपको दे रखा है तीन बाई तीन का क्रम, इकाई सदिश। देखिए तीन बाई तीन का, एक शून्य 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 एक शून्य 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 एक। ये जो डायगोनल है, डायगोनल, डायगोनल हमेशा एक होगा, बाकी सारे के सारे शून्य होंगे सदस्य इसके। तो ये कहलाता है इकाई सदस्य, इकाई आव्यूह। तो आपको दिया हुआ है ए माइनस टू आई बराबर दिस. पहले तो ए ज्ञात करना है, ए माइनस दो, आई की जगह पर रख देते हैं हम एक शून्य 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 एक शून्य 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 एक, और बराबर दिया हुआ है आपको ये माइनस एक माइनस दो तीन दो एक माइनस एक माइनस तीन एक शून्य। ठीक है, तो ए माइनस दो से गुणा कर लेते हैं इसको, तो दो एकम दो शून्य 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 दो शून्य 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 दो एकम दो, ये हो गया। इधर तो ये है ही। ठीक है, अब ए लेना है तो इसको हम उधर ले जाते हैं दाहिनी तरफ ले जाएंगे तो प्लस के रूप में आ जाएगी ना, तो माइनस एक माइनस दो तीन दो एक माइनस एक माइनस तीन एक शून्य, और ये आ जाएगी प्लस के रूप में। प्लस के रूप में क्या है, दो शून्य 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 दो शून्य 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 दो, इन दोनों को जोड़ देंगे तो आपका ए प्राप्त हो जाएगा। माइनस एक में दो जोड़ेंगे तो प्लस का एक, माइनस दो में शून्य जोड़ेंगे तो माइनस दो और प्लस तीन। ठीक है, अब दो में शून्य जोड़ेंगे तो दो, एक में दो जोड़ देंगे तो तीन माइनस एक, इधर माइनस तीन, एक और दो में जुड़ जाएगा तो दो। ये आपका ए प्राप्त हुआ। ठीक है, ए प्राप्त हो गया। अब ए का आपको ट्रांसपोज लेना है, एक की घात तीन, ए का ट्रांसपोज। ट्रांसपोज लेना आपको बताया था पिछले वाले पार्ट में कि जो श्रेणी है वो तो बदल जाएगी स्तंभ में, और जो स्तंभ है वो बदल जाएगा श्रेणी में। तो ए का पहली वाली श्रेणी क्या है, एक माइनस दो तीन, तो स्तंभ बन जाएगा ये एक माइनस दो तीन। दूसरी श्रेणी क्या है, दो तीन माइनस एक, तो दो तीन माइनस एक, ये बन गया स्तंभ। इसमें माइनस तीन एक और दो, माइनस तीन एक और दो, इसका क्रम भी तीन गुणा तीन है, इसका क्रम भी तीन गुणा तीन है। अब हमें निकालना है ए को गुणा करना है एक ट्रांसपोज से। दोनों का क्रम देख लेते हैं। ए का क्रम है तीन गुणा तीन, एक ट्रांसपोज ऑफ ए का क्रम है तीन गुणा तीन, ये दोनों समान है इसलिए ये निकल सकता है। निकालते हैं, हमें लेना है ए और ए ट्रांसपोज, इनको गुणा करना है। इसके तो पंक्ति और इसका स्तंभ, ठीक है। तो एक को सेम ही है, एक का स्क्वायर प्लस माइनस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ठीक है। अब इसके दूसरी, इसके पहली पंक्ति रखनी है और इसका दूसरा स्तंभ लेना है। पहली पंक्ति एक गुणा दो प्लस माइनस दो गुणा तीन प्लस तीन गुणा माइनस एक। तीसरे में लेना है एक गुणा माइनस तीन प्लस माइनस दो गुणा एक प्लस तीन गुणा माइनस एक, तीन गुणा दो, ठीक है। अब दूसरे में, दूसरी तरफ आते हैं। इसके दूसरा, दूसरी वाली श्रेणी लेनी है, दो तीन माइनस एक, दो को पहले से गुणा करते हैं, दो गुणा एक प्लस तीन गुणा माइनस दो प्लस माइनस एक गुणा तीन, दूसरे में लेंगे, दूसरा सेम है, इसकी पंक्ति और उसका स्तंभ सेम है, दो स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर प्लस माइनस एक का स्क्वायर, ठीक है। अब तीसरे में तो अलग है, दो को माइनस तीन से गुणा करना, दो गुणा माइनस तीन प्लस तीन गुणा एक प्लस और उसका माइनस एक है, माइनस एक गुणा दो। तीसरे वाले को लेना है, इसकी तीसरी पंक्ति और उसका पहला स्तंभ, माइनस तीन गुणा एक प्लस एक गुणा माइनस दो प्लस दो गुणा तीन, उसकी तीसरी पंक्ति और इसका दूसरा स्तंभ, माइनस तीन गुणा दो प्लस एक गुणा तीन प्लस प्लस और दो गुणा माइनस एक, ये तीसरे में सेम है तो वो स्क्वायर हो जाएगा, माइनस तीन स्क्वायर प्लस एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर। इसको गुणा करके लिखते हैं हम, एक का स्क्वायर एक प्लस दो दूनी चार प्लस नौ, दो एकम दो माइनस दो तीन छः माइनस तीन एकम तीन, माइनस तीन माइनस एक प्लस छः, दो एकम दो माइनस तीन दूनी छः माइनस तीन एकम तीन, दो दूनी चार प्लस तीन तिया नौ प्लस एक, दो तिया छः माइनस के प्लस तीन एकम तीन माइनस के दो एकम दो, इधर माइनस तीन प्लस माइनस दो एकम दो और प्लस दो तिया छः, इधर माइनस छः प्लस तीन एकम तीन और माइनस के दो, यहाँ माइनस तीन का स्क्वायर है, ये माइनस तीन का स्क्वायर, तो प्लस के नौ प्लस का एक और प्लस के चार, इन्हें गुणा जोड़ लेते हैं, नौ और एक दस और चार चौदह, इधर माइनस के नौ प्लस के दो तो माइनस के सात, इधर माइनस के चार प्लस के छः तो प्लस के दो, यहाँ माइनस के नौ ये तो माइनस के सात, नौ और एक दस चार चौदह, छः और ये आठ हो गए, आठ में से तीन गए तो माइनस के पाँच, यहाँ तीनों दो माइनस के पाँच है और प्लस का छः है तो क्या हो गया प्लस का एक, इस स्थान पे माइनस के आठ और प्लस का तीन तो माइनस के पाँच, और यहाँ नौ और एक दस और चार चौदह। इस प्रकार से आपका ये यहाँ दो है, देखिए माइनस दो एकम दो, तो इस जगह प्लस वन आएगा।
है ना, माइनस पाँच प्लस। ये देखिए, ये थोड़ा सा ध्यान देना है, ये इस प्रकार का ए को ए टी से हमने मल्टीप्लाई किया और जब भी किसी को उसके ट्रांसपोज से ही गुणा करते हैं तो ये थोड़ा सा एक सममित अवयव आता है आपका। देखिए इधर, है ना, ये दोनों बिल्कुल बराबर है, तो ये सममित अवयव बनता है। तो ये आपका उत्तर होगा। ये समान होने चाहिए, ये और ये, ये और ये, ये है ना, तो ये सममित अवयव। तो हमने इस, इस प्रश्नमाला के अंदर एक से लेकर पंद्रह तक सवाल हैं, इनको आप हल कीजिए। कोई सवाल आपको नहीं आता है तो मुझसे आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।